नमस्कार, Jhar Aayurveda में आपका हार्दिक स्वागत है।
नमस्कार।
फ्रैक्चर हो जाने के बाद या फिर हड्डी टूट जाने के बाद डॉक्टर उस पेशेंट की स्थिति को देखते हुए कभी एक्सरे करवाने के बाद प्लास्टर, रॉड या फिर प्लेट लगवाते हैं। पर आज का हमारा जो विषय है वो थोड़ा सा अलग है बाकी से हटके। वो विषय ये है कि जो प्राकृतिक औषधि है वो किस स्थिति में किस प्रकार से अपना काम करती है। तो हमारा पहला सवाल ये है कि जो प्लास्टर करवाया जाता है उसके बाद जो प्राकृतिक औषधि है वो किस प्रकार से काम करती है?
देखो, जो प्लास्टर किया गया है आपका, तो सबसे पहला बात आपको ये पता होना चाहिए, हमारी जो जो प्राकृतिक जो औषधि है इसको आपको लगाने की भी ज़रूरत पड़ती है।
जी।
तो जो प्राकृतिक औषधि है ना, जब आपका प्लास्टर चढ़ाया गया है तो इस कंडीशन में ना आप इसको इस्तेमाल ही नहीं कर सकते हो। इसके लिए कहीं ना कहीं आपको इंतज़ार करना होगा जब तक आपका प्लास्टर नहीं हटता हट जाता है। जैसे ही आपका प्लास्टर हटता है इसके बाद आप दवा को इस्तेमाल कर सकते हो और उसके बाद आप इसका जो लाभ है इसको आप ले सकते हो।
अगर प्लास्टर रहने के साथ भी, जैसे काफ़ी पेशेंट्स हमने ऐसा भी सुना है कि वो ये कहते हैं कि प्लास्टर हमारा है पर उसके साथ भी हम प्राकृतिक औषधि का सेवन करना चाहते हैं, तो क्या इस स्थिति में हम दे सकते हैं या फिर उनको कुछ देर रुकने के लिए कहा जा सकता है?
बिल्कुल, अगर रुक लो तो ज़्यादा बेहतर है आपके लिए, क्योंकि जब आपका प्लास्टर किया गया इसका मतलब आप दवा जो है इसको इस्तेमाल तो कर नहीं सकते हो, इसको कहीं ना कहीं सिर्फ आपको खाना होगा।
जी।
लेकिन इसका जो बेनिफिट है ना, अगर संपूर्ण अगर इसका फ़ायदा लेना चाहते हो तो इसको लगाने की भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इस जगह पे आप ये कर सकते हो कि भाई कुछ दिन रुक लें, क्योंकि जो आपका प्लास्टर है ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन बीस दिन एक महीने में आपका हट ही जाने वाला है। तो इसके बाद ही आप इस्तेमाल कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको फ़ायदा मिल जाएगी।
और अगर ऐसे भी बिना प्लास्टर के अगर आप यूज करते हो तो अगर दवाई आपकी 100% काम करेगी तो प्लास्टर के बाद अगर सिर्फ आप उसको सेवन करोगे तो वो आधा जो अपना काम है वो कम कर देता है। अगला सवाल हमारा ये है कि जब प्लेट या फिर रॉड लगी हुई होती है उस स्थिति में दवाई किस प्रकार से काम करती है?
बिल्कुल, देखो जब आपकी प्लेट या फिर रोड लग गई है तो कोई समस्या वाला बात नहीं, इस कंडीशन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि चीज़ ये है कि जो मेडिसिन है इसको आप इस्तेमाल भी कर सकते हो और इसको खाने का भी काम ले सकते हो। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जब आपका रोड या फिर प्लेट लगा हुआ है, जो आपका जख्म है या फिर जो आपका स्टिचिंग है ना, ये आपका पूरी तरीके से सूख जाना चाहिए, ये आपका क्लियर हो गया होना चाहिए और इसमें किसी तरीके का आपका इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए। अगर इन्फेक्शन होता है तो देखो बहुत बार होता है कि काम तो कर जाता है लेकिन बहुत स्लो होता है, या फिर बहुत स्थिति में ऐसे भी देखा जाता है कि वो किसी तरीके का कोई काम कर ही नहीं पाता है। तो इसी चीज़ के लिए जब भी आपका रोड या फिर प्लेट लगाया गया है तो आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है।
काफी बार हमने ये भी देखा है पेशेंट्स में कि हड्डी टूट जाने के बाद दोनों हड्डियों के बीच जो गैप है वो थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। उस स्थिति में अगर हम प्राकृतिक औषधि का सेवन करवाते हैं मरीज को तो हमारा वो काम किस प्रकार से करेगा?
देखो जब आपका हड्डी टूट गया है, टूट करके अगर गैप बन गया है या फिर ज़्यादा भी टुकड़ा में बढ़ गया है ना, तो उसमें बहुत ज़्यादा समस्या वाला बात नहीं है। ज़्यादा टुकड़ा में बटने का जो बात है ना, अच्छा चलो इसको इसके बाद हम लोग समझते हैं। सबसे पहले ये समझ लें कि जब हमारा अगर टूट करके ज़्यादा गैप बन गया है तो इसमें आपको बिल्कुल घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
जो प्राकृतिक औषधि है ये क्या करती है, केलस तो बनाती है, साथ साथ में जो दो हड्डी जब टूट करके अलग हो गई है ना, इसको खींच करके सामने लाने का काम बहुत बढ़िया तरीके से करती है। तो अगर टूट करके गैप बन गया है तो उसमें किसी तरीके का आपको कोई समस्या नहीं होगा, उसको खींच करके सामने लाएगी और उसका जोड़ने का काम करेगी।
और अगर वहाँ पे प्लेट लगा हुआ है और उसके बावजूद वहाँ पे गैप है तो उस स्थिति में क्या करें?
अगर प्लेट लग गया है उसके बावजूद अगर आपका गैप है तो जैसे बताया कि मैं जो प्राकृतिक औषधि है वो हड्डी को खींच करके लाने का काम करती है, लेकिन आपका प्लेट या फिर रोड मान करके चलो लगा दिया गया है, स्क्रू से आपका उसको कस दिया गया है, तो जो हड्डी है उसको खींच करके लाना तो अब संभव रह नहीं गया है।
हाँ जी, बिल्कुल। जी।
तो इसमें आपका बस एक ही चीज़ रह जाएगा कि भाई अब इसमें केलस बना दें और केलस बना करके जो गैप है इसको हम लोग हील करें।
हाँ जी।
तो बस अगर ज़्यादा समय नहीं हुआ है आपका, ये समझ लो एक साल से अगर नीचे है तो और किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन आपको कभी नहीं हुआ, तो इसमें आप ये समझ सकते हो कि केलस से मतलब किसी भी तरीके का अगर गैप है तो उसका आपका भरा जा सकता है। हम लोगों ने बोला था कि जो हड्डी है ये टूट करके अगर छोटे छोटे टुकड़े में हो गई या फिर ज़्यादा टुकड़ा में बट गया है, अगर आपका ओपन फ्रैक्चर नहीं हुआ है तो इस कंडीशन में आप बिल्कुल इसको इस्तेमाल कर सकते हो, इसमें आपको बहुत अच्छे से फायदा मिल सकता है।
जी।
कारण यही है, जैसे हमने बताया जो हड्डी टूट करके इधर उधर हो गई है या फिर गैप बन गया है, उसको एक जगह में लाने का काम करता है, एक जगह में इकट्ठा करने का काम करता है। तो इस कंडीशन में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर ओपन फ्रैक्चर हो गया है तो आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि उसमें इन्फेक्शन वगैरह इस तरीके का चीज़ होने का डर काफ़ी रहता है।
जी, धन्यवाद। आज का विषय हमने ये चीज जाना कि जो प्राकृतिक औषधि होती है वो किस स्थिति में किस प्रकार से काम करती है। तो आज की वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।